चलो।
मेरे
काम चेकिंग हुई सब।
तैयारी सेट है ना?
हाँ आज काम चेकिंग हो गई इसकी है ना।
तो सारा बैग, पूरा बैग लेके जा रहे हो।
आज पूरा
चलो।
बारी है ना तो क्यों तो
हसन
मेरा बैग क्यों पकड़े हुए हो?
ला मुझे दे दो। हसन लाओ
मेरा बैग पकड़ा हुआ है।
ये हसन हुआ क्या था इधर आके बताओ। शूज़ एक्सचेंज हो गए थे, पता ही नहीं चला, मम्मा को पता ही नहीं चला।
मेरे शूज़ नहीं मेरे शूज़ इसके पास आ गए। और मेरे शूज़ आपके पास आ गए।
आपके शूज़ के पास है। चलो, क्या निकाल रहे हो बात? जल्दी कर लो, बहुत देर हो रही है। वो पिघल जाएगी सारी, फ़ायदा तो कुछ नहीं होगा। आके खा, वो अब नहीं खुलेगा फ्रिज, अब एकदम नहीं खुलेगा ये बात। लाओ मुझे दे दो, मुझे दे दो।
एक पाँच एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह उन्नीस पाँच लग गया।
ये बात ऐसे नहीं खुलता, ये बात नहीं, मुझे दे दो, मैं रख दूंगी
लो कितनी देर होगी?
बस।
फिर खुलेगा।
चलो जाओ भी, निकलो भी।
जूस।
चलो अल्लाह हाफिज़।
अल्लाह हाफिज।
अच्छा पढ़ के आना।
जी।
ये बात हसन को दे देना, आप शेयर कर लेना।
जी।
टाटा।
अल्लाह हाफिज।
अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है आप सबके? मैं भी ठीक ठाक हूँ आप सबकी दुआओं से। और आज जो है ना बच्चे स्कूल जब गए तो बस मैं उसके बाद सोई नहीं, और मैंने जो है आज मशीन लगा ली थी क्योंकि कपड़े काफ़ी ज़्यादा हो रहे थे। तो बस मैंने कहा कि जितने जो है ना मशीन में मैं धो सकती हूँ मैं उतने धो लेती हूँ, क्योंकि हेल्पर ने आजकल काफ़ी तंग करके रखा हुआ है और बिना बताए जो छुट्टियाँ करती हैं ना, इससे बहुत ज़्यादा मुझे कोई गुस्सा चढ़ता है। क्योंकि मेरा कहना यही होता है कि भले आप छुट्टी कर लो बट पहले से आप जो है ना इन्फॉर्म कर दो, फिर भले आप दो दिन की कर लो, तीन दिन की कर लो, लेकिन बता कर कम से कम। और सबसे बुरी जो इन हेल्पर्स का मसला होता है ना वो यही होता है कि बिना बताए छुट्टी कर लेती हैं और फिर समझती हैं कि दूसरे दिन हम चले जाएंगे और कुछ होगा ही नहीं। तो खैर अल्लाह पाक बस हाथ पैरों में जो है ना वो अपनी ताकत दे तो वो ज़्यादा अच्छा होता है। मेरी हमेशा यही दुआ होती है। तो ये वाशिंग मशीन जो है मेरी शादी की, इसलिए इसकी हालत थोड़ी ख़राब हो चुकी है, लेकिन ये काम अच्छा कर देती है, कपड़े धो देती है, तो बस और क्या चाहिए, बेमकसद में चेंज करके क्या पैसे ज़ाया करूँ। और यहाँ मैं आप लोग को दिखा रही हूँ Chiltan pure man hair growth shampoo, ख़ास तौर पे जिन लोगों के बाल काफ़ी झड़ते हैं और ये मेंस की जिल्द के हिसाब से बना हुआ है। तो मेरे हस्बैंड के भी बाल काफ़ी डैमेज हो रहे हैं, इनकी ग्रोथ भी काफ़ी हद तक रुक चुकी है। तो इस शैम्पू से ये कि आपके बालों की रीग्रोथ होती है और ये आपके बालों को जो जिनके झड़ते बहुत ज़्यादा हैं बाल उनको भी रोक देता है, और जिनके बाल डैमेज बहुत ज़्यादा होते हैं उनको भी काफ़ी हद तक ये कवर कर देता है। इसके साथ साथ एक हेयर ऑयल भी आया जो कि इंशाल्लाह वो भी मैं आप लोगों को दिखाऊंगी। अगर आप लोग ये शैम्पू मंगवाना चाहते हैं डिस्क्रिप्शन में लिंक है, टेन Guriya कोड के साथ आपको डिस्काउंट ही मिल जाएगा। और बस वाशिंग मशीन लग चुकी थी, अब सफाई भी क्योंकि मुझे ही करनी थी, सफाई मैं काफ़ी हद तक कर चुकी थी, क्योंकि जब मैं अकेले काम करती हूँ तो बस मैं भागते दौड़ते जो ना जो जो मेरे मुझे नज़र आता रहता है बस मैं वो काम करती रहती हूँ। कंटिन्यू अगर मैं काम करूँ ना फिर ये होता है कि किचन काफ़ी डिस्टर्ब हो जाता है, क्योंकि मेरा काम जो है वो किचन का काफ़ी ज़्यादा होता है, दोपहर का खाना, रात का खाना, फिर ये होता है कि अगर रेसिपी शूट करनी है तो उसके लिए आपको तकरीबन तीन से चार घंटा निकालना होता है।
तो अभी यही है कि बस मुझे अभी कपड़े वगैरह मैंने वॉश कर दिए थे, कपड़े डाल दिए थे सुखाने के लिए। बच्चे अभी जो है मेरे सो रहे हैं, क्योंकि स्कूल से आने के बाद जो है तकरीबन ये एक से डेढ़ घंटा सोते हैं, उसके बाद फिर ये अपनी ट्यूशन जाते हैं। तो यहाँ पे बस मैं डस्टिंग कर रही हूँ, क्योंकि हमारे यहाँ का डस्टिंग का जो मसला है वो रोज़ाना का ही होता है, क्योंकि डस्टिंग इतनी ज़्यादा है हमारे कि मैं, मुझे लगता है कि सफाई से ज़्यादा जो है ना वो डस्ट हमारे ज़्यादा डस्टिंग में टाइम ज़्यादा लग जाता है। तो बस सारे शीशे वगैरह, क्योंकि बहुत बुरे लग रहे होते हैं अगर निशानात वगैरह इस तरह के मिरर्स वगैरह पे होते हैं ना, तो मुझे काफ़ी ज़्यादा जो है ना डिस्टर्ब करती हैं चीज़ें। तो मेरी कोशिश यही होती है कि इन चीज़ों को जो है ना मैं अलग से क्लीन करके रखूँ। और ग्लास क्लीनर जो है वो मैं घर में ख़ुद बनाती हूँ। किस तरीके से बनाती हूँ मैंने अपनी वीडियो में ये बताऊँ बताया हुआ है और डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगी उस वीडियो का, तो आप लोग वहाँ पे जाके देख सकते हैं। बहुत इजी तरीके से बनाती हूँ, लेकिन बहुत ज़्यादा जो है ना शीशे से चमक जाते हैं और मुझे कोई महंगा जो है ना बाहर का ऐसा ग्लास क्लीनर नहीं लेना पड़ता, घर में ही काफ़ी आराम से बन जाता है और काफ़ी महीनों तक चल भी जाता है। तो बस यहाँ पे मैं अभी डस्टिंग वगैरह करके जो है ना उसके बाद मैं खाने की तैयारी करना शुरू कर दूँगी। और शाम का वक्त अभी हो चुका था, तो सफाई में आज जो है ना मेरा सारा दिन जो है ना सफाई और मशीन में ही लग गया था। तो बच्चे जब ट्यूशन से वापस आ गए ना तो हस्बैंड की कॉल आ गई थी और हस्बैंड ने जो है वो मुझे यही बताने के लिए फ़ोन किया था कि मेरे लिए जो है वो सब्ज़ी बना देना। और आजकल जो है ना वो कुछ ऐसी हमारे घर में चल रहा है कि मेरा काम जो है ना वो डबल से ट्रिपल हो चुका है, क्योंकि पहले जो काम कर रही थी वो तो जो हो रहे थे सो हो रहे थे, लेकिन अभी ये है कि हमारा जो किचन का जो काम है ना वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुका है। वो इस तरीके से कि मेरा और मेरे बच्चों का जो खाना है वो अलग बन रहा होता है और हस्बैंड ने जो अपना खाना पीना अलग किया हुआ है, क्योंकि वो जो है ना खाने में आजकल बहुत ज़्यादा एहतियात कर रहे हैं और इनको ये हो रहा है कि मैं थोड़ा सा डाइट पे जो है ना अपनी तवज्जो दूँ, और तो ये ज़्यादातर जो है ना अभी सब्ज़ियाँ और दालों वगैरह पे इस पे जो है वो ज़्यादा वो कर रहे हैं, बल्कि दालें भी बहुत कम है, सब्ज़ियाँ ज़्यादा जो है ना इनकी उसमें आई हुई हैं। खैर ये अच्छी बात है, लेकिन बच्चे हैं ना साथ में, तो मैं रोज़ाना जो है सिर्फ सब्ज़ियों के ऊपर नहीं रह सकती, क्योंकि बच्चे जो हैं वो कुछ भी आप कर लें लेकिन बच्चों को चिकन मीट ज़रूर चाहिए होता है। तो अभी खैर मैं जल्दी से जो है ना भिंडी और साथ में ही लौकी की जो है सब्ज़ी बना रही थी, तो बहुत ही झटपट से बन जाती है, लेकिन काफ़ी डिलीशियस बनती है और तारीफ़ करने की बात नहीं है, लेकिन ये कि मेरी कोशिश होती है कि मैं सब्जियों में भी जो है ना एक जायका दूँ ताकि खाने वाले को अच्छा लगे। और चिल्टन प्योर के ही कुकिंग ऑयल के अंदर मैं इसको कुक कर रही थी। अच्छा, मैंने इससे पहले लौकी का सालन भी चिल्टन प्योर के कुकिंग ऑयल में बनाया था, तो यकीन करें बहुत अच्छा बना था, कोई ही या कोई भी ऐसी स्मेल नहीं थी जो कि अक्सर खाने के अंदर से आ रही होती है ना, तो काफ़ी अच्छा मुझे लगा। तो आप लोग जो है इस कुकिंग ऑयल को भी मंगवा सकते हैं। अच्छा जी, अभी देखिए मैंने काफ़ी थोड़ा सा जो ऑयल लिया था और बस मैं फ्राई पैन में बना रही हूँ, क्योंकि बच्चों और मैंने अपने लिए तो कुछ और जो है वो मंगवाना था बाज़ार से, जो है ना वो खाना आ जाएगा आज, क्योंकि सुबह से जो है मैं इतने काम में थी तो आज दिल नहीं कर रहा था कि मैं जो है ना डबल डबल खाना बनाऊँ, काफ़ी ज़्यादा मुझे थकावट हो गई थी।
तो खैर अभी देखिए मैंने ऑयल के अंदर जो है ज़ीरे को हल्का सौते कर लिया था, उसके बाद मैंने एक मीडियम साइज़ की प्याज को जो है रफली काट के डाल दिया था और साथ में ही जो है मैं अभी टमाटर जो है वो भी रफली काट के डाल रही थी। अच्छा लहसुन के जो है ना मैं कुछ जबे डालना चाह रही थी, लेकिन लहसुन जो है ना वो घर में अभी मेरे पास नहीं था। अगर आप जो है बनाएं अगर सब्ज़ी तो आप लहसुन के अगर एक आध जवे डालेंगे ना इस सब्ज़ी में तो काफ़ी ज़्यादा अच्छे लग रहे होते हैं, लेकिन मेरे पास लहसुन ख़त्म हो गया था तो ऐसा अक्सर हो जाता है। अच्छा टमाटर डालने के बाद जो है ना मैंने इसको ढककर तकरीबन दो से तीन मिनट के लिए रख दिया था ताकि टमाटर जो है वो थोड़े सॉफ्ट हो जाएँ। और दो से तीन मिनट के बाद अभी मैं बस जो भिंडी और जो लौकी है दोनों चीज़ों को डाल दूँगी। अच्छा भिंडियों को जो ना मैंने पहले ही वॉश कर लिया था काटने से पहले। अगर काटने के बाद इनको वॉश करो ना फिर इनमें से जो एक लेस सा निकलता है तो वो बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाती हैं भिंडियाँ और वो अजीब सी हो जाती हैं। इसलिए मैं हमेशा साबुत भिंडियाँ जो होती हैं ना उनको ही मैं पहले वॉश कर लेती हूँ। और सबसे पहले मैं नमक डालती हूँ क्योंकि नमक से जो है ना भिंडियों के अंदर जो एक लेस पैदा होता है वो काफ़ी हद तक कवर हो जाता है और ठीक रहता है। बाकी मसालों में मैं इसके अंदर सिंपल जो है पिसी हुई लाल मिर्च डालूँगी और इसमें जो है थोड़ी सी हल्दी पाउडर जाएगा और जस्ट मैंने इसके अंदर जो है दो से तीन हरी मिर्ची डाली है। बहुत कम मसालों में बनती है लेकिन भिंडियों का अपना इतना अच्छा फ्लेवर होता है, अपना इतना अच्छा एक जायका होता है कि ये बहुत ज़्यादा अच्छी लगती हैं। तो हरी मिर्ची बस मैं कुछ काट के डाल रही हूँ और कुछ लंबाई में जो है ना बीच में से कट लगा के डाल रही थी। तो बस ये बहुत जल्दी बन जाती है, बस हार्डली आपको चार से पाँच मिनट लगते हैं और ये सब्ज़ी बन के जो रेडी हो जाती है। तो सब्ज़ी बस मैंने तैयार करके एक साइड कर दी थी और अभी मैं गरम गरम रोटी डाल रही थी। तो बस मैं आप लोगों को ये बता रही थी कि आजकल जो है Husband Nay Apna Khana पीना जो है वो हमसे अलग कर लिया था, क्योंकि हम लोग जो है वो आजकल ये कि अलग खा रहे होते हैं, यानी कि अलग पक रहा होता है। मैं अपने और अपने बच्चों का अलग पका रही होती हूँ, हस्बैंड का अलग पकता है। तो ये समझ लें कि काम जो है वो मज़ीद और ज़्यादा बढ़ गए हैं, क्योंकि ये भी एक ज़िम्मेदारी होती है कि हस्बैंड ने जब से बोला है कि मुझे जो है ना रोज़ाना खाने में तुम सब्ज़ी दे दिया करो, तो सुबह नाश्ते में भी कुछ ऐसा बनाना पड़ता है जो कि खाने में भी अच्छा बनेगा। ऐसा नहीं होता ना कि आप पानी में बस उबाल के सब्जियाँ दे दें या फिर बस ऐसी कोई बस जायके सी चीज़ दे दो। तो सब्जियों पे मेहनत थोड़ी सी ज़्यादा करनी पड़ती है, क्योंकि गोश्त अगर बनाते हैं तो गोश्त में तो जायका आ ही जाता है, बट अगर सब्ज़ी बनती है तो उसके भी लवाजमात होते हैं और अलग से उसको कटिंग करनी ये वो। तो काम मैं इसलिए कह रही थी कि मेरे काम जो है ना वो आजकल मज़ीद और ज़्यादा बढ़ गए हैं। तो अब देखते हैं कि हस्बैंड की डाइट कब तक चलती है और कब तक जो है वो इस तरह से अपने खाने को जो है प्रॉपर लेके चलते हैं, क्योंकि हम जैसे जो चटोरे होते हैं ना वो एक हद तक तो खा लेते हैं, लेकिन बीस पच्चीस दिन के बाद जो है ना फिर से दिल करता है कि यार अब वही पहले वाली routine पर आओ। तो बस ये जो ज़बान के चस्के लगे हुए होते हैं ना ये बहुत मुश्किल होता है इसके ऊपर कंट्रोल करना, बट मेरे हस्बैंड कर रहे हैं तो अच्छी बात है, क्योंकि ये एक अच्छी भी चीज़ है। अच्छा मैं भी बहुत ज़्यादा कोशिश करती हूँ कि मैं अपनी डाइट पर जो है वो कंट्रोल रखूँ, लेकिन मेरा जो है ना एक उस तरीके से चल ही नहीं पाता। काम इतने ज़्यादा होते हैं, I think जितनी भी जो है घरेलू हम जैसी जो औरतें होती हैं, जो अपने घर चला रही होती हैं और जो बच्चे संभाल रही होती हैं ख़ासतौर पे तो हमारा यही होता है कि जो बच्चों के लिए पकता है तो हम वही खा लेते हैं। अपने लिए अलग से टाइम निकाल कर और स्पेशल कुछ पकाना, ये चीज़ नहीं होती। लेकिन जब से हस्बैंड के लिए पकता है ना तो मैं उसमें से जो है थोड़ा सा खा ही लेती हूँ। तो अभी बस ये है कि यहाँ पे मज़ेदार सी लौकी और भिंडी की सब्ज़ी जो है वो रेडी हो चुकी थी और हस्बैंड ने कहा था कि थोड़ी भिंडियों को जो है ना थोड़ा सा जो है वो यानी कि बिल्कुल घुलाना मत, थोड़ा सा इनको खड़ा खड़ा सा रखना। तो इसलिए मैंने थोड़ी सी खिली खिली से बनाई थी, बिल्कुल मैंने इनको घुलाया नहीं था, लेकिन बहुत ही यमी बनी थी खाने में। अभी मैं आप लोगों को सब्ज़ी जो है वो रिंग लाइट की रोशनी के नीचे दिखा रही थी तो असल इसकी जो शक्ल थी ना वो अब नज़र आ रही थी। तो इतना फ़र्क पड़ता है खाने को रैंडमली जो है ना लाइट में दिखाने का और रिंग लाइट के नीचे दिखाने से। और यहाँ मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ अपनी मस्जिद के गुंबद का मीनार, जो कि बहुत ही खूबसूरत लग रहा था, क्योंकि रबीउल अव्वल का चाँद नज़र आ चुका है। तो ये जो है ना अब जलता रहेगा और ये बहुत प्यारा लगता है।
तो बच्चों ने जो है अपने लिए पिज़्ज़ा ऑर्डर किया था और साथ में सैलड मैंने मंगवाया था। तो आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आप लोगों के साथ भी ऐसा जो है वो होता है या फिर नहीं हुआ, क्योंकि काफ़ी दिन से मैं सोच भी रही थी कि आप लोगों से जो है ये बात करूँगी कि मुझे जो है ना तकरीबन तीन चार साल पहले पिज़्ज़ा बहुत ज़्यादा पसंद था, लेकिन अब जो है ना मुझे इतना ख़ास नहीं लगता। बच्चे मेरे सामने खा भी रहे होते हैं ना तो मेरा दिल ही नहीं चाहता है। कहता है ना कि कोई चीज़ बच्चे ऐसे खा रहे होते हैं, खुशबू से हमारा दिल चाहता है, वो कहते हैं ना मुँह में पानी आ रहा है, तो मेरे साथ कोई ऐसी फीलिंग नहीं होती अब। और पिज़्ज़ा मेरे सामने रखा भी होता है तो मुझे इतना अच्छा नहीं लगता। इसकी जगह जो है ना मुझे रोटी और चावल ही चीज़ ज़्यादा अच्छी लगती है। लेकिन तीन चार साल पहले मुझे इसी तरीके से क्रेज़ होता था जैसे मेरे बच्चों को आज है ना। तो खैर मेडिकल भी कहती है कि आपकी एज के साथ साथ आपके टेस्ट बड जो होते हैं वो चेंज होते हैं। तो आप लोग मुझे बताइएगा कि आप लोगों के साथ भी ऐसा होता है या फिर नहीं होता कि जो चीज़ आपको आज से तकरीबन दो से तीन साल पहले पसंद थी वो अब आपको पसंद नहीं है। अच्छा कढ़ी का जहाँ तक देख लें तो कढ़ी जो है ना मैं शादी से पहले छूती भी नहीं थी, मुझे अच्छी ही नहीं लगती थी। और जब भी अम्मी कढ़ी बनाती थी ना तो मेरे लिए कीमा बनता था अलग से, लेकिन मुझे अब इतनी ज़्यादा मुझे अच्छी लगती है कि मैं उसको सिर्फ चम्मच से भी खा लेती हूँ और मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगती है कढ़ी। अगर नहीं बनती तो मैं ख़ुद फरमाइश करके बनवा रही होती हूँ या फिर बना रही होती हूँ इस तरीके से। और बहुत सी सब्ज़ियाँ ऐसी जो कि मुझे पहले पसंद थी लेकिन अब अच्छी लगने लगी हैं। और ऐसी है कि पिज़्ज़ा मुझे पहले पसंद था लेकिन अब मुझे पसंद नहीं है।
तो बस बच्चे।
बच्चे अपना जो है यहाँ पे पिज़्ज़ा एंजॉय कर रहे थे और मैं जो है वो पिज़्ज़ा नहीं खाऊंगी, मैं सिर्फ और सिर्फ सैलड ही खाऊंगी। बाकी मैंने हस्बैंड की सब्ज़ी में से थोड़ी सब्ज़ी वो खा ली थी तो मेरा भी खाना हो चुका था। और मुझे अब नींद इतनी शदीद आ रही थी क्योंकि सुबह से कंटिन्यूसली काम कर करके मेरी हालत जो है वो ख़राब हो गई थी और पैरों में भी काफ़ी ज़्यादा स्वेलिंग आ गई थी। तो बस मेरी हिम्मत नहीं हुई कि मैं जो है ना बाहर बैठ के इन लोगों के साथ खाती। तो अपना बहुत बहुत ख्याल रखिएगा, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अपना बहुत बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।